तो दोस्तों शुरू करते हैं Crash Course. जैसे कि आपको पता है Crash Course हमारा Sociology का बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। हो सकता है आप इसको 2021 के बाद 2022, 23, 24, 25 कभी भी देख सकते हैं। एंड आज के लेक्चर से पहले हम Paper-1 में देखें तो Chapter-1 and 2, Chapter-3, Chapter-4 cover कर चुके हैं। एंड Paper-2 में देखें A one, A two, B one, B two, B three, B four. तो दोस्तों हर रोज़ जहाँ पे हम यहाँ मिलते हैं <clears throat> तो हम यहाँ कवर क्या करते हैं दोस्तों, हम कवर करने की कोशिश करते हैं यहाँ पर चैप्टर को रैपिडली, कि मैं आपको बहुत से जो हमारे वीडियोस ऑलरेडी अवेलेबल हैं या फिर ब्रॉडर चैप्टर की समरी क्या हो सकती है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले चीज़ तो वही रहती है बताने वाली। Then मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूँ डिस्कस करने के लिए कि आप उसका आंसर चाहे कॉमेंट्स में लिखिए, आप उसको आंसर को बनाइए, एंड then next week मैं आपको उसका आंसर बताऊंगा। एंड लेकिन आज के लेक्चर में जैसे जो हम जो जो लेक्चर देखते हैं उसमें then जो तीसरा कंपोनेंट क्या रहता है, जो हमने लास्ट टाइम जो क्वेश्चन होमवर्क बना के लिया होता है उसको हम अभी डिस्कस करते हैं। ठीक है, तीन चीजें डिस्कस करते हैं। <clears throat> सेम हम Chapter-5 के साथ करेंगे। Chapter-5 की मैं आपको रैपिड समरी दूंगा, then I will give you a homework के क्वेश्चन, then जो लास्ट टाइम होमवर्क दिया था will discuss that. ठीक है दोस्तों, तो चलिए रैपिडली शुरू करते हैं यहाँ पर काम अपना। Chapter-5, जैसे आपको पता है Chapter-5 एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर, हर चैप्टर ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, हर दो, हर जो दोस्त जरूरी होता है, लेकिन Chapter-5, Chapter-4, 5 and Chapter-7, these are very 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 big chapters and they contain a lot of thinkers, they contain a lot of information, lot of ideas, lot of theories. तो आपने जैसे यहाँ पे हमने अपना इनफैक्ट जो यूट्यूब पर हमने जो सोशो पढ़ाना शुरू किया था, सबसे पहले हमने उसमें Chapter-5 ही डिस्कस किया था। दोस्तों उसके पीछे कारण ये था क्योंकि एक बार Chapter-5 की फील अच्छी आ जाए तो automatically you start getting a grip of sociology कि सोशो होती क्या है। तो दोस्तों Chapter-5 में जैसे इक्वालिटी, आप इनइक्वालिटी दोनों को समझते हैं। बहुत बार आप देखेंगे बुक्स में इनइक्वालिटी की बात की जाती है कि इनइक्वालिटी असमानता है लोगों में, इक्वालिटी की बात नहीं की जाती। तो इसीलिए प्लीज इसको एम्फेसाइज कीजिएगा, इसको थोड़ा नोटिस में रखिएगा। Then hierarchy क्या चीज होती है? हायरार्की मतलब कि कभी भी let's say क्या दो लोग हमेशा हायरार्की में लगे होंगे, एक ऊंचा एक नीचा, ऐसा होगा क्या? हो सकता है कि नहीं। मान लीजिए कि कोई एक इंसान पर्टिकुलर जॉब करता है, let's say किसी शहर में वो मैनेजर है एंड दूसरा इंसान let's say जो अपने गांव में एक लैंडलॉर्ड है, तो कौन सा ऊपर कौन सा नीचे कंपेयर करना मुश्किल है ना। तो इसलिए हायरार्की जरूरी नहीं है हर इंसान हायरार्की में लगा हो, लेकिन मोस्टली दिखती है। कुछ इंसान हमारे पूरे प्रोसेस से एक्सक्लूडेड रहते हैं कि जैसे आप पूरा डेवलपमेंट का प्रोसेस चल रहा है लेकिन आप तक इंफॉर्मेशन ही नहीं पहुंच रही कि कोई नया कोई प्रोग्राम आया। मान लीजिए ऐसा कितनी बार होता है, sleepy classes कितने सारे इनिशिएटिव लेकर आता है, लेकिन आपके पास आपके पास मान लीजिए एक हाई स्पीड इंटरनेट ही नहीं है, आपकी इंटरनेट की लिमिट खत्म हो जाती है, तो आप एक्सक्लूडेड रह जाएंगे समाज में। फ्री का कंटेंट चल रहा है इतना सारा, लोग बच्चे रैंक निकाल रहे हैं, आपको ये कंटेंट के बारे में पता ही नहीं चल रहा। तो एंड एक्सक्लूजन कई बार हम जानबूझ के भी कर लेते हैं। UPSC एस्पिरेंट होते हैं, वो कहते हैं हम सिर्फ एक ही sleepy classes का ही लेक्चर देखेंगे, बाकी हमने कोई लेक्चर देखना ही नहीं है, बाकी हमने एक्सक्लूड कर लिया, दोस्तों का फोन नहीं उठा रहे, किसी के बर्थडे पे नहीं जा रहे, तो वो भी एक तरह का That is also a form of exclusion, we should know both of them, ठीक है। And then poverty and deprivation, जरूरी नहीं है कि हम हर बार सिर्फ जेब में पैसा नहीं होगा तो ही हम पुअर होंगे, मल्टीपल तरह से there are multiple ways we can be poor, ठीक है। हम गरीब हो सकते हैं, डिप्राइव्ड हो सकते हैं जो वेरियस प्रोडक्ट से, various things that the society has to offer us and this economy, this development has to offer us, इनके बारे में हमें पता होना चाहिए क्या होती है poverty and deprivation, various definitions, multiple जो हमारे पास इंडिकेटर्स हैं क्या क्या रहते हैं। देन जो समाज में, लेकिन हमारे यहाँ पे Stratification है, ठीक है। Stratification मतलब कोई कोई ऊंचा कोई नीचा ऐसे बना हुआ है। इसको समझने के बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी थियरीज दी, जैसे कि कुछ तो बोलते हैं कि स्ट्रक्चर एग्जिस्ट करता है जो कि फंक्शनल है। फंक्शनल मतलब कि कोई काम पूरा कर रहा है तभी एग्जिस्ट करता है, अगर कोई काम पूरा नहीं करता लोग उसको, समाज उसको ठुकरा देता, पीछे रह जाता कहीं पर, अभी हमें आज नजर ना आता, तो इसका मतलब कोई ना कोई तो वो पर्पज सॉल्व कर रहा है। देन मार्क्सिस्ट लोगों ने भी समझा, मार्क्सिस्ट लोगों ने दोस्तों क्या समझा कि मार्क्सिस्ट लोगों को लगा कि जो स्ट्रक्चर बनाया जा रहा है वो जानबूझ के एक तरह से बनाया गया है, जिस अमीरों को फेवर करने के लिए, उनको फेवर करने के लिए जिनके पास रिसोर्सेज हैं, जो हैव्स हैं, जो बुर्जुआ हैं, ठीक है। एंड तो ये सब चीजों को क्रिटिसाइज जैसे करते हैं वो पूरे स्ट्रक्चर को एंड बताते हैं इसको बदलना होगा, तो बदलते हुए हमें चाहे रेवोल्यूशन लाना होगा, ये बहुत सी तरह के हमें और जो तरीके से जो सुझाते हैं, ठीक है। वेबेरियन थियरी, वेबर कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ मार्क्स जी आप सिर्फ और सिर्फ पैसे के उसमें देखते हैं कि कोई अमीर कोई गरीब, तो उसके बियॉन्ड जो बियॉन्ड भी दो और तरीके होते हैं। वो बताते हैं कि क्लास के बियॉन्ड हमारे पास स्टेटस भी रहता है एंड हमारे पास पार्टी भी होती है। सीएसपी मॉडल, ट्रिनिटेरियन मॉडल भी कहते हैं वेबर का। तीन तरह से वो कह रहे हैं कि इंसान ऊपर या नीचे हो सकता है, या तो पैसे के कारण जो ऊंचा या नीचा कहलाएगा, या स्टेटस के कारण हो सकता है कि ऐसे जैसे इंडियन सोसाइटी की बात भी करते हैं तो वो बोलते हैं जो ब्राह्मण है हो सकता है बहुत गरीब ब्राह्मण हो, लेकिन समाज में बहुत इज्जत मिल रही है, समाज में आते आते जाते निकलते हुए लोग उनको पैरी पहना कर रहे हैं, ठीक है। तो स्टेटस स्टेटस वहां मिल जाएगा। बहुत ही कोई स्कॉलरली हैं आप, हो सकता है आप बहुत अच्छी बढ़िया बात करते हैं लेकिन बहुत गरीब है, समाज में आपको इज्जत मिल जाएगी। Then there is something called party. Party से उनका मतलब है पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस, कि हो सकता है कि आपके पास कोई खास स्टेटस भी नहीं है, खास अमीर भी नहीं है, लेकिन पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस है आपके पास, पॉलिसीज बनवा पाते हैं आप अपने तरह से, लॉज बनवा पाते हैं। तो वो कह रहे हैं एक तरीका समाज में ये भी है। तो ये ये जो वेबर के समझने का तरीका है, ट्रिनिटेरियन मॉडल, मार्क्स ने अकेले क्लास में समझा, ठीक है। वो कह रहे हैं कि नहीं पैसा होगा सब कुछ आ जाएगा एंड अकॉर्डिंगली वाइस वर्सा। तो इसलिए आपको इस सब, सब जो जो स्ट्रक्चर फंक्शनलिस्ट थियरीज में आपको जो थियरीज रहती है, स्टैंडर्ड डेविस एंड मूर की थियरी, पार्सन्स की थियरी, एंड देन उसके बाद जो उलरिक बेक हैं अभी लेटली, जिनको कोविड के बाद तो और भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं उलरिक बेक, क्योंकि रिस्क की बात करते हैं कि ऐसा रिस्क जो पूरे समाज को, पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले ले, उसकी बात करते हैं। 1989 में थियरी लिखी थी, गिडन्स ने भी इसको सपोर्ट करते हैं and accordingly becomes very important, हमने डिस्कस किया हुआ है। UPSC ने सवाल भी पूछा था, हमारा वीडियो लेकिन पहले से अवेलेबल था, बच्चों की शायद मदद हुई हो, क्योंकि अगर वो एक्सक्लूडेड नहीं थे, लोगों तक बात पहुंची होगी कि ऐसा वीडियोज डिस्कस्ड हैं, तो शायद बच्चों ने और सीरियसली वीडियोस को देखना शुरू किया होगा। ओके, डायमेंशंस दोस्तों, डायमेंशंस क्या क्या रहती हैं कि समाज में ऊंच नीच करने के हो सकता है कि पैसे के उस पर स्टेटस एंड जो जेंडर है ना, जेंडर भी है कि पेट्रियार्कल सोसाइटी में जनरली अगर आप देखते हैं पेट्रियार्कल सोसाइटी में जो मेल को ज्यादा प्रेफरेंस है, फीमेल को जो रिलेटिवली कम। एथनिसिटी कि आप आते कहां से हैं, किस तरह की एथनिसिटी को बिलोंग करते हैं, एथनिक आपकी आइडेंटिटी क्या है, कि अपने आप को आप हो सकता है कि कश्मीरी बोलते हो और हो सकता है अपने आप को आप बिहारी बोलते हो, मराठी बोलते हो, पंजाबी बोलते हो, ठीक है, मणिपुरी बोलते हो, तो अकॉर्डिंगली एथनिसिटी के हिसाब से आपको इंक्लूड या एक्सक्लूड भी किया जाता है समाज में। एंड then race, race क्या होता है दोस्तों? Race is physiological in nature. Physiological मतलब आपके चेहरा या फिर आपका जो हाइट या आपका कलर, उसके हिसाब से जो आपको देख के जो लोग अगर आपको जैसे जज करें, दैट मींस वो रेस रेस रेशियल बेसिस पर जज कर रहे हैं। आंखें आपकी छोटी बड़ी, माथा चौड़ा छोटा हो सकता है, ठीक है। These are like broader ideas जो कि हमारे फिजियोलॉजी को इंपैक्ट करते हैं एंड अकॉर्डिंगली हम डिफरेंशिएट होना शुरू हो जाते हैं समाज में एंड अकॉर्डिंगली समाज हमें इंक्लूड एक्सक्लूड कर सकता है अकॉर्डिंगली। देन दोस्तों सोशल मोबिलिटी की बात होती है समाज में कि अगर मान लीजिए मैं गरीब हूं, गरीब घर में पैदा हुआ, क्या मेरे पास ऑप्शंस हैं? क्या समाज मुझे बहुत सारी ऑप्शंस प्रोवाइड करता है कि आप अगर ऐसा ऐसा करेंगे तो ऊपर उठिए, आप अमीर बन सकते हैं। अगर आप ऐसा होने की पॉसिबिलिटी है तो हम कहेंगे ओपन समाज है, मतलब कि मोबिलिटी के चांसेस हैं। लेकिन अगर ऐसा भी हो सकता है, मान लीजिए मैं किसी लोअर कास्ट में पैदा हुआ, तो वहां पर जो कास्ट सिस्टम को हम ऐसा मानते हैं, एक इस तरह से एक सिस्टम है जिसमें हम जहां जिस कास्ट में पैदा हुए वहीं पर हम रह जाते हैं। For example let's say if I am born in a lower caste, मेरे पास ऐसी कोई ऑप्शन नहीं है कि मैं बहुत मेहनत करूं तो मैं अपर कास्ट बन जाऊंगा, ऐसा नहीं होगा। तो इसलिए हम बोलते हैं relatively it's a closed model, ठीक है। बट लेकिन एम एन श्रीनिवास एटसेट्रा ने हमें बताया कि संस्कृताइजेशन हो जाती है, लोग कुछ तरीके अपनाते हैं, कास्ट में भी वहां पर देखा गया कि लॉन्ग टर्म में बदलाव हो गया। तो इसलिए हम बोलेंगे कंप्लीटली क्लोज्ड, कंप्लीटली ओपन कोई सिस्टम नहीं है, लेकिन यस सोसाइटीज कहीं इन बिटवीन ही लाई करती हैं, ठीक है। मोबिलिटी की टाइप कौन सी है कि मेहनत करके होगा मोबिलिटी, आप एक जगह से दूसरी जगह चले जाएं तो हो सकती है आपकी सोशल मोबिलिटी, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि पर्टिकुलरली मोबिलिटी के लिए अगर आप देखें स्टेट सरकार आपको स्पॉन्सर कर दे, रिजर्वेशन सिस्टम होता है, that is state sponsored mobility. सरकार बोलती है कि ओके कास्ट सिस्टम में मोबिलिटी के चांस नहीं है, हम एक काम करते हैं, हम आपको जॉब में रिजर्वेशन देते हैं, एजुकेशन सिस्टम में रिजर्वेशन देते हैं, अकॉर्डिंगली आप आइए यहां पर अच्छा कीजिए, बढ़िया कीजिए एंड अपना आप मोबाइल होके ऊपर वाला आप दर्जा हासिल कीजिए, बढ़िया चीज है, ठीक है। तो इसलिए टाइप्स ऑफ मोबिलिटी में हमें various aspects of various types of mobility देखनी पड़ती हैं, कहां से शुरू होती है मोबिलिटी एंड कॉजेज क्या क्या रहते हैं, क्यों मोबिलिटी नहीं हो पाती, ठीक है। तो उसी को लेकर यहां पर वीडियोस अवेलेबल हैं। एक एक चीज पीटर सॉन्डर्स ने क्या कहा है ना, जो आप इनके नाम याद करते रहिए, जो लेक्चर्स में बहुत ज्यादा डेप्थ है। इवन हम अपने पेड मॉड्यूल्स में we use these lectures because they are very very good and in depth lectures. And then उसके बाद जेरार्ड लेंस्की, आंद्रे बेथे, ठीक है, और पर्सपेक्टिव हैं, डूमो एटसेट्रा, फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव्स, ठीक है। एंड देन जो उसके बाद आप देखें जो, जो एक्सक्लूजन हमारे टाइम्स में इंटरनेशनल एंगल कि डेलिबरेट एक्सक्लूजन है कि नहीं है, कि कैसे एक्सक्लूजन को ब्रेक किया जाए उसकी बात होती है। एंड देन उसके बाद पॉवर्टी जो डेप्रीवेशन की definition, multi dimensional poverty and जो यूएन का भी आइडिया है, वॉलंटरी पॉवर्टी क्या रहती है, हायरार्की Stratification में क्या फर्क है, थियरीज ऑफ Stratification आप देखते हैं, है ना, ये जो कंटेंट मैं आपको हमेशा बताता हूं, चाहे वो पेड मॉड्यूल का पार्ट है चाहे फ्री मॉड्यूल का पार्ट है, कंटेंट तो दुनिया में आपको कहीं ना कहीं से मिल जाएगा। तो कंटेंट मिल जाएगा, मान लो आपको और बेटर कंटेंट मिल गया, थोड़ा और ऑर्गेनाइज मिल गया, रटना एंड उसको जो एप्लीकेशन में लेकर आना तो हमें खुद ही करना पड़ेगा। जब तक हम खुद नहीं काम करेंगे कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे कंटेंट बहुत बढ़िया अवेलेबल है, एक के बाद एक टॉपर आके इसको रिकमेंड करते हैं कि आप इसको देखिए, इसको देखिए। इनफैक्ट एक और मैं आपको बताया था, कोई चैनल है, बड़ा सा चैनल, वो भी रिकमेंड कर रहा था कि अगर आपको Sociology समझ नहीं आ रही तो प्लीज जाके देख लीजिए Sleepy Classes पे। दोस्तों लोग तो देख रहे हैं इंक्रीजिंगली, आप कितना रिटेन कर पाते हैं, कितना उसको अपने आंसर्स में अप्लाई कर पाते हैं, that will follow up entirely on you, ठीक है, आप पर आएगा बिल्कुल वो वाली बात। एंड साथ साथ में कितना अप टू डेट रखते हैं अपने आप को एंड करंट एग्जाम्पल्स वहां कोट कर सकते हैं, ठीक है। थियरीज ऑफ जो मार्क्स की थियरी है Stratification की, पार्सन की थियरी है Stratification की, छोटे छोटे टॉपिक्स हैं दोस्तों। डेविस एंड मूर ने क्या कहा था Stratification में, उसको जब ट्यूमिन ने क्रिटिसाइज किया, ट्यूमिन का जवाब भी दिया, ठीक है, clarification by Davis and Moore. उसके बाद उलरिक बेक ने जो थियरी दी अपनी Stratification की, वार्नर की जो थियरी है Stratification की, डेविड वार्नर दोस्तों, कौन से डेविड वार्नर कौन है, ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर प्लेयर या फिर डब्ल्यू एल वार्नर की बात हो रही है, प्लीज एक बार देखिए, ठीक है। न्यूयॉर्क में लिखी उन्होंने थ्योरी या ऑस्ट्रेलिया में लिखी थ्योरी, कहां पे बताइए, दुबई के मैदान में लिखी, कहां लिखी, सोचिए, ठीक है। एंड then <clears throat> उसके बाद जो यहां पर हम देखें वेबर की थियरी Stratification की एंड क्लास बेस्ड जो थियरी है, इस पर सवाल बहुत बार UPSC पूछते हैं, मार्क्स बात करते हैं, Weber, Ralph Dahrendorf and then Anthony Giddens, Frank Parkin, Bourdieu, W L Warner आपके फेवरेट फिर से आ गए। एंड then उसके बाद जो स्टेटस बेस्ड हायरार्की हो सकती है, gender based, race based, caste और रेस में कोई फर्क है कि नहीं, एथनिसिटी क्या कहलाती है। एंड then उसके बाद जो अगर आप सोशल मोबिलिटी में वर्टिकली जो स्पॉन्सर्ड वर्सेस जो हमारी कंटेस्टेड मोबिलिटी, ये आपको टॉपिक्स दिखते रहेंगे बहुत सारे। एंड then हमने कुछ एक आधा कोई क्वेश्चन भी पहले डिस्कस किया हुआ है कि how hierarchy and exclusion are the major impediments in the in the transformation of society, ये हमने डिस्कस किया हुआ है एंड उसका ये वीडियो भी है, ठीक है दोस्तों। Hierarchy and exclusion in the are the major impediments in transformation of society discuss करना है। एंड एक एक्स्ट्रा वीडियो भी है, एक किताब आई थी Trap of Meritocracy, वो किताब को हमने समराइज किया था, उसका वीडियो भी अवेलेबल है, बढ़िया है, कोट कर सकते हैं उस किताब के लेसन को। एंड then दोस्तों जो हमने नेक्स्ट टाइम जो क्वेश्चन हमने जो डिस्कस करना है, नेक्स्ट टाइम जो आपका होमवर्क है Chapter-5 का, बहुत से बच्चे हैं, बहुत ज्यादा तो नहीं लेकिन मैं कहूंगा, लेकिन बहुत से बच्चे हैं जो अभी दे आर राइटिंग आंसर्स, उसमें से कुछ अगेन मुट्ठी भर बच्चे आके इवन यूट्यूब पे भी they are writing answers, which is a great thing. I think it inspires a lot of people to come forward and write answers. And जो लिखेगा नहीं दोस्तों, जितना मर्जी ज्ञान इकट्ठा कर लें, अगर हम ज्ञान को इंप्लीमेंट करना नहीं जानते तो nothing will move, I can absolutely say that, ठीक है। तो सवाल है, एग्जामिन करना है आपको gender, ethnicity and race as major dimensions of social stratification. UPSC का पास्ट ईयर क्वेश्चन ही है। जैसे आपको लगेगा अरे सर बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, नोट से आया हुआ है, कितना रिटेन कर पाते हैं, एक बार चेक करना, ठीक है। लेक्चर लगाना सारे के सारे, उसके बाद चेक करना कि आप कर पा रहे हैं कि नहीं। नेक्स्ट टाइम तो हम डिस्कस कर ही लेंगे ना इसको। एंड then उसके बाद जो लास्ट टाइम हमने आपको सवाल दिया था जो थिंकर से सवाल था, मार्क्स एंड वेबर की आपको, मार्क्स एंड वेबर की आपको कॉन्ट्रीब्यूशंस को Compare and contrast भी करना था in in what on social stratification in capitalist society. ठीक है दोस्तों, ये हमने जैसे हमने एक आंसर राइटिंग प्रोग्राम चलाया था जहां पे we had asked this question to students and उन्होंने अपना आंसर लिखा था। जैसे जब कोविड के दौरान शायद वो अपना जो पेपर पोस्टपोन हो गया था, तब हमने ये एक सीरीज चलाई थी 48 डेज की, उसमें ये सवाल भी था। It's a past year question but it's a very good question, simple question, simply checks कि हम कितना रिटेन कर सकते हैं। 90 से 95% हमारा एग्जाम का पेपर हमारे नोट्स में से निकल कर आएगा, लेकिन सिर्फ और सिर्फ तब बात किस पे आ जाती है, हम कितना रिटेन कर पाते हैं एंड रिटेन करके वहां पे कितना अप्लाई कर पाते हैं, लिख पाते हैं कोहेरेंटली, बढ़िया तरीके से, सिंपल भाषा में। ठीक है, तो ये जरूरी चीजें हैं, लिखेंगे नहीं तो नहीं पता लगेगा दोस्तों, मैं गारंटी से बोलता हूं, स्टार्ट राइटिंग। एंड इसके लिए हमारे पास कुछ कोर्सेज भी रहते हैं, आप कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। It is important for me to tell you कि आप हमारे यहाँ कुछ कोर्सेज रहते हैं, हमारे जो आंसर राइटिंग कोर्सेज, हमारे मेंस का Crash Course एटसेट्रा, जो कि बहुत रैपिड चलने वाली चीजें हैं। सोशो एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि बहुत रैपिडली कवर किया जा सकता है, लेकिन डेप्थ है, हमें रटना तो पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो उसी में से ही बोरो करके मैं आपको आंसर यहां पर आगे जो आपको मिलेगा कि कैसे मार्क्स एंड वेबर की हम जो कॉन्ट्रीब्यूशंस को on social stratification in capitalist society को हम Compare कर सकते हैं एंड कॉन्ट्रास्ट भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको जो इसके बाद जो वीडियो मिलेगा वो वही नेक्स्ट पार्ट है and you will also get to see कि हम जैसे पेड मॉड्यूल्स एटसेट्रा में हम कुछ कुछ वीडियोस डालते हैं तो कैसे रहते हैं। ठीक है, बहुत सारे हम वीडियोस यहाँ से यूट्यूब से बोरो भी बोरो करते हैं, लेकिन जो आंसर राइटिंग रहती है, चेकिंग रहती है एंड कुछ जो हमारे वैल्यू एडिशन टॉपिक्स रहते हैं, उसके बाद हमारे कुछ जो करंट अफेयर्स के वीडियोज रहते हैं वो तो एक्स्ट्रा मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन अगेन मैं आपको चाहता हूँ बताना, जो आंसर राइटिंग है वो that is the most important part of that course. It's already a very low price course, but again लेकिन आंसर राइटिंग तो वहां पर प्राइसलेस एक चीज है। ठीक है दोस्तों, चलिए मिलेंगे वीडियोस में अपने, आप इसका आंसर सुनिए एंड Compare कीजिए जो आपने आंसर बनाया था। अगर आपने अभी तक आंसर नहीं बनाया तो you can still stop and try writing an answer to this. अगर आपको लग रहा है कि इस सवाल का आंसर नहीं बनेगा दोस्तों, it's a simple question, it's not a tough one. अगर आपको लग रहा है इसका आंसर नहीं बनेगा, please you have to go back. That means seriousness का लेवल बढ़ाना पड़ेगा, that means थोड़ा सा you have to you have to sit down. ठीक है दोस्तों, तो ये इंपॉर्टेंट है and that's why I shared and I will see you next week again. Alright दोस्तों, बाय बाय।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sleepy classes में। दोस्तों यहाँ पर स्ट्रैटिफिकेशन है ना, सोशल स्ट्रैटिफिकेशन में एक बहुत ही स्टैंडर्ड टिपिकल सा क्वेश्चन जो आपको बोलते हैं कि मार्क्स एंड वेबर ने जो सोशल स्ट्रैटिफिकेशन पर जो कंट्रीब्यूट किया, जो उनकी सेइंग्स हैं या फिर जो भी उनकी रिसर्च हम पढ़ते हैं, आपने उनको Compare करना है एंड रादर कॉन्ट्रास्ट भी करना है। ठीक है, तो Compare में पहले जैसे आप बता सकते हैं कि क्या क्या सिमिलैरिटीज़ हैं, कॉन्ट्रास्ट में थोड़ा डिफरेंसेस भी हाईलाइट करने चाहिए हमें, तो ही हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होगा। तो इसलिए क्विकली आप सोशल स्ट्रैटिफिकेशन बता सकते हैं कि क्या रहती है ना, क्योंकि आपको क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में मोस्ट लाइकली एक ही क्वेश्चन दिखाई देता है हमें, तो जैसे इस लाइन्स पर, तो इसलिए एक्सप्लेन कीजिए एंड then उसके बाद आप कॉन्ट्रीब्यूशंस के बारे में एंड कॉन्ट्रास्ट करके आप कंक्लूड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये one of those question again जैसे है तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं, लेकिन अगेन जो हम कंटेंट इस पर बहुत सारा हमारे पास रहता है, ऑर्गेनाइज करना और जो बेस्ट पॉइंट्स प्रेजेंट करना ही सबसे इंपॉर्टेंट है। ओके, है ना, जो ये सोशल Stratification की ये डेफिनेशन है ये जगह जगह यूज़ होती है, तो इसको आप जितना इंटरनलाइज कर लेंगे उतना बेटर है, ठीक है। और जैसे यहाँ पे सोशल Stratification में वो कहते हैं कि इंस्टीट्यूशनलाइज सिस्टम है, मतलब इंस्टीट्यूशनलाइज कहने का मतलब क्या रहता है कि ऐसा सिस्टम जो ओवर एंड ओवर जनरेशन दर जनरेशन चलता रहता है, इंस्टीट्यूशनल हो जाता है, एंड सोशल इनइक्वालिटीज़ को वहाँ पर हाईलाइट कर दिया जाता है। जैसे कि आपको वो पता है तीन जो दो, दो टर्म्स होती हैं, प्रिविलेजेस एंड जो आपके पास पनिशमेंट्स है ना, ये पॉल्यूशन प्योरिटी वाला नहीं बोल रहा मैं, प्रिविलेजेस एंड पनिशमेंट एसोसिएट हो जाती हैं, किसी को प्रिविलेज कर दिया जाता है, किसी को पनिश कर दिया जाता है, जो भी हमारे स्ट्रैटिफाइड सिस्टम में ऊपर या नीचे रहते हैं, ठीक है। और जैसे दीपांकर गुप्ता का पर्सपेक्टिव भी है, जैसे यहाँ पे आप वो डिफरेंट बता रहा हूँ वैसे मैं इस क्वेश्चन से लेना नहीं है, तो वर्टिकल अगर आप देखें Stratification भी हो सकती है, हॉरिजॉन्टल भी हो सकती है Stratification. तो वर्टिकल में हमारे पास अगर ऐसी लेयर्स हैं तो उस सिस्टम में सोशल इनइक्वालिटी डिफरेंट तरह से नजर आती है, ये हमें ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। ओके, देन दोस्तों ये divisions and relationship of social inequality, ये जो स्टैंडर्ड हमारे Stratification की डेफिनेशन है। एंड देन <clears throat> एक ऐसा सिस्टम बना दिया जो कि किसको क्या मिलेगा, कब मिलेगा, क्यों मिलेगा, वो सब चीज़ें Stratification में डिसाइड हो जाती हैं। जेंडर बेस्ड Stratification एटसेट्रा, हम उस पर भी बात कर सकते हैं अगर हमें क्वेश्चन पूछा जाए वैसे अकॉर्डिंगली, ठीक है। तो ये सब बेसिक्स है हमारे जो इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल एटसेट्रा है ना, ये सब हमारे जो जो तरीके रहते हैं या फिर जो पैरामीटर्स या फिर जो बेसिक हाई जो चीज़ें हैं जिनके बेसिस पर आप स्ट्रैटिफाई करते हैं समाज को। एंड इवन कार्ल मार्क्स ने भी जैसे कास्ट के बारे में लिखा हुआ है कि भारत में जो कास्ट है ये बहुत एक इंपॉर्टेंट इम्पेडिमेंट है भारत के प्रोग्रेस के लिए, और जो भारत में जो पावर कॉन्सेंट्रेट हो जाती है किसी किसी पर्टिकुलर ग्रुप्स के पास, ठीक है। तो इसीलिए अब यहाँ पर अगर हम Stratification को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें, दो तीन लाइन डाल दें, तो हमारा क्वेश्चन अच्छा स्टार्ट हो सकता है। मार्क्स की कॉन्ट्रीब्यूशन की बात करें कि मार्क्स ने अनइक्वल प्रॉपर्टी रिलेशंस की बात करी एंड जो जो चार एराज बताई उन चार एराज में भी बताया कि कैसे जो समाज वेरियस तरह से स्ट्रैटिफाइड था एंड जो उसमें अकॉर्डिंगली एक जो पूरा सोशल ऑर्डर था, सोशल ऑर्डर भी अगर देखने को मिले तो वहाँ पर जो जो अगर कोई भी आप जो समाज उठाकर बता सकते हैं कि मार्क्स ने हर एक जो सब, जो समाज में ये सेपरेट क्वेश्चन नहीं पूछा जाता वैसे, ठीक है, जो चैप्टर सिक्स में वैसे, तो वहाँ पर यही है कि, कि किस तरह से वेरियस तरह की सोसाइटीज स्ट्रैटिफाइड थी according to Marx. Okay, then जैसे आप कैपिटलिस्ट पे फोकस कर सकते हैं प्राइमरीली, क्योंकि जो मार्क्स और वेबर को Compare करने के लिए कहा है और मार्क्स ने भी capitalist society पे ही लिखा ज़्यादा, तो उसमें जैसे आप बुर्जो एंड प्रोलेटेरिएट की बात कर सकते हैं, दो तरह से डिवीजन मानता है वो मार्क्स। एंड जो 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 हमारे जो बुर्जो जो कि मतलब ओनर क्लास है, हैव क्लास है, पावर भी है, स्टेटस भी है, एंड सोसाइटी के सुपर स्ट्रक्चर को भी मेंटेन रखते हैं, जिससे क्या होता है जो बुर्जुआ मतलब कैपिटलिस्ट की की वैल्यूज़, विचारधाराएं एंड किस तरह से जो काम करना चाहिए, what is the right thing to do, right thing to say, सब कुछ ही जो वो जो सेटल कर रहा है। सुपर स्ट्रक्चर में आप ये बता सकते हैं मार्क्स का इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है कि जो भी हमारे जो मार्क्स के हिसाब से जो स्ट्रैटिफाई हो, हो जाती समाज, उसमें जो बुर्जुआ एंड प्रोलेटेरिएट, तो उसमें जो bourgeois is setting up setting up the super structure, कि सुपर स्ट्रक्चर में क्या क्या चीज़ें रहेंगी वो सब कौन डिसाइड कर रहा है, जो हमारे कैपिटलिस्ट्स। ओके ठीक है, तो इसलिए वो कह रहे हैं अल्टीमेटली इससे वर्कर्स की एक्सप्लॉयटेशन हो जाती है, उनको पता भी नहीं रहता, एंड अकॉर्डिंगली उनमें क्योंकि फॉल्स कॉन्शियसनेस रहती है वर्कर्स में, प्रोलेटेरिएट में, तो अकॉर्डिंगली <clears throat> जो Stratification का सिस्टम है ग्रेजुअली आप बोल सकते हैं पोलराइजेशन हो सकती है एटसेट्रा। ठीक है, और जो जो एंगल्स भी बोलते हैं कि हिस्टोरिकल मटीरियलिज्म में भी वो अल्टीमेटली बात यही करते हैं कि इकोनॉमिक, जैसे डिटर्मिनिस्ट भी कहा जाता है दोनों को, कि इकोनॉमिक जो रीजंस ही थे उसी के कारण ही स्ट्रैटिफाइड रहा समाज। ओके, अब मार्क्स भी जैसे ग्रेजुअली होमोजेनाइजेशन थीसिस एटसेट्रा की बात कर सकते हैं आपकी पोलराइजेशन हो जाएगी एंड कुछ ही क्लासेस हैं जो टॉप में चले जाएंगे, कुछ बाकी सब गरीबों के नीचे आ जाएंगे। ठीक है, ओके, तो इसीलिए बोल रहे हैं कि अगर हमें जो सब बदलाव करना है अगर, तो हमें बदलाव करने के लिए हमें ज़रूरी क्या होगा कि हमें जो लार्ज स्केल पे रेवोल्यूशन चेंजेस चाहिए होंगे, उसके लिए मार्क्स अपनी बात करते हैं। रेवोल्यूशन का यहाँ पर आप पॉइंट लिख सकते हैं कि मार्क्स बोलते हैं कि अगर सब ये Stratification हटानी है एंड सोशलिज्म से कम्युनिज्म की तरफ पहुँचना है, एक जस्ट सोसाइटी की क्रिएशन करनी है, हमें करना होगा। तो मार्क्स की क्रिटिसिज्म भी यहाँ पे आप चाहें तो ऑफर कर सकते हैं कि मार्क्स ने सर कंप्लीट बात नहीं की, ये डिपेंड्स कि आपके पास स्पेस है आंसर लिखने में, पॉइंट्स अगर आप बना पा रहे हैं ऐसे तो ठीक है, कि मार्क्स ने जैसे बाकी फैक्टर्स को इग्नोर किया है, जेंडर, एथनिसिटी, जिससे भी Stratification हो जाती है, एंड सोशल क्लास पे ही इमेंस फोकस है। एंड then मार्क्स ने कहा कि जो ट्रांजिशनल क्लासेस होती हैं जैसे जो मिडिल क्लास एटसेट्रा, वो इवेंचुअली खत्म हो जाएंगी। ठीक है, तो लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ओके, है ना, तो मार्क्स के कुछ एक दो अगर बता दें कि सर मार्क्स की थ्योरी कंप्लीट भी नजर नहीं आती, इसलिए आपका थोड़ा आंसर और बेटर हो जाता है। ठीक है, तो एंड डिपेंड्स और ऑल्सो ऑल्सो कि कई लोग ना चाहते हैं मार्क्स एंड वेबर का साथ साथ में पॉइंट चलाना, वो भी आप कर सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत भरी बात नहीं है। ठीक है, तो ये तो सिर्फ पॉइंट्स यहाँ पे मैं दे रहा हूँ आपको कि मार्क्स ने ऐसा कहा, वेबर ने ऐसा कहा, हम अंत में वैसे उसी की तरफ बढ़ेंगे। ओके, वेबर को वैसे घोस्ट ऑफ मार्क्स के साथ लड़ते हुए पाया जाता है कि जो भी मार्क्स ने कहा जो वेबर उसको इम्प्रोवाइज कर रहे हैं या रिजेक्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो मार्क्स की थ्योरीज को जो वेबर ने एक्सटेंसिवली स्टडी किया और बोला कि मार्क्स की जो जो अच्छा एनालिसिस है लेकिन बहुत कमियां हैं मार्क्स के एनालिसिस में, इसलिए वेबर को आप जो एज अ थिंकर कैसे मान सकते हैं कि मार्क्स को क्रिटिसाइज करते हुए वाले थिंकर हैं ये। ठीक है, एंड then वो बोलते हैं कि जो क्लासेस वगैरह हुई थी, लेकिन जो अब जो क्लास की वो डेफिनेशन ही चेंज कर देते हैं। जैसे वेबर तो कहते हैं कि जिनके पास प्रॉपर्टी है या फिर नहीं है, है ना, उसके बेसिस पर ही डिवाइड करते हैं हैव्स एंड हैव नॉट्स को। तो वे, जो मार्क्स अपने, है ना, वेबर कहते हैं सर ऐसा नहीं है कि जो वेबर में कहते हैं कि क्लास उन लोगों से बनी हुई है, ऐसे लोगों से बनी हुई है जिनकी सिमिलर मार्केट सिचुएशन है, सिमिलर मार्केट सिचुएशन, एंड इसी के कारण वो बोलते हैं कि सर इकोनॉमिक फैक्टर्स के कारण हम सिर्फ और सिर्फ डिवाइड नहीं कर सकते समाज को, हमें समाज को डिवाइड करने के लिए वो तीन डायमेंशन देते हैं। ठीक है, कौन से, एक तो इकोनॉमिक्स है ना, जो क्लास के बेसिस पे, स्टेटस एंड पावर।
वो। एंड देन जैसे बोलेंगे जब जो फ्रेंच रेवोल्यूशन आती है, वेबर लिखते हैं फ्रेंच रेवोल्यूशन के दौरान चाहे जो चर्च है, चर्च के पास बहुत सारा पैसा नहीं है लेकिन पावर बहुत वील्ड करती है चर्च, तो इसीलिए या एंड स्टेटस में भी बहुत हाई रहते हैं प्रीस्ट्स, तो इसीलिए वो बोलते हैं कि हम जो मार्क्स अदरवाइज इसको कभी एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे कि चर्च इतनी पावरफुल क्यों है, ठीक है। तो इसलिए कह रहे हैं ज़रूरी है कि हम जो वेबर बोलते हैं इस पर बात करें हम, ठीक है। तो इसलिए जो वेबर का एनालिसिस थोड़ा सोफिस्टिकेटेड नजर आता है बाकी कंपैरिजन में। एंड आप ये भी डाल सकते हैं कि जो हमारे जो जो सीईओज वगैरह होते हैं जो कंपनी चला रहे हैं, एज सच ओनर्स तो नहीं है लेकिन सारे डिसीजंस ले रहे हैं, सभी जो जितने भी लोग एम्प्लॉयज़ काम करते हैं सबको गाइड कर रहे हैं जैसे ओनर्स करते हैं। तो इसीलिए वेबर बोलते हैं कि चार तरह की क्लासेस देखनी होंगी। एक तो प्रॉपर्टी अपर क्लास जैसे मार्क्स के हैव्स हो जाएंगे, देन वाइट कॉलर क्लास, ये एज सच ओनर्स नहीं है लेकिन डिसीजन मेकिंग पावर्स हैं, then petty bourgeois and then manual labour. Petty bourgeois मतलब छोटे मोटे जो अपना काम चला रहे हैं, चाहे छोटा मोटा कोई कारखाना चला रहे हो चाहे कोई दुकान चला रहे हो, लेकिन हैं तो अपने काम के खुद ओनर्स हैं, लेकिन एज सच इन बड़े ओनर्स के साथ कंपेयर नहीं कर सकते उनको, ठीक है। तो इसलिए मार्क्स का, को इम्प्रोवाइज करते हैं वेबर। एंड देन इसलिए वो बोलते हैं कि जो पॉलिटिकल पावर है, जैसे चर्च के दौरान जैसे बात करते हैं, वो, वो कह रहे हैं जो ये सब चीज़ें हम नज़रअंदाज कर ही नहीं सकते जो मार्क्स ने की हैं, ओके। अब इसलिए वो बोलते हैं कि जो ट्रेडिशनल सोसाइटी है, है ना, जो ट्रेडिशनल सोसाइटी है वहाँ पर जो आप अगर रैशनैलिटी एटसेट्रा की अगर बात करें तो इसीलिए वो कह रहे हैं वहाँ पर वो बैरियर के जैसे नज़र आती है। ट्रेडिशनल सोसाइटी में आपको रैशनैलिटी बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आती, इसीलिए जो ट्रेडिशनल अथॉरिटी एटसेट्रा की बात भी करते हैं वेबर, उसको भी आप यहाँ पे अगर वर्ड ड्रॉप करते हैं तो that will be a good idea, है ना। हमने पढ़ाई की हुई है तो उसको हम ड्रॉप करना चाहिए हमें। एंड ब्यूरोक्रेसी की बात कर सकते हैं कि ब्यूरोक्रेसी में आप मेरिट के बेसिस पे सिलेक्ट होकर आते हैं एंड वहाँ पर आप लीगल, आपको ऐसे कोई भी नहीं है कि आप, ऐसा नहीं था कि आप पैदा हुए थे किसी घर में इसीलिए आपको लोग सलाम जो सलाम ठोक रहे हैं वहाँ पर, या फिर बहुत पैसा आपके पास, नो, आप एक पर्टिकुलर पोजीशन पर हैं, मेरिट की पोजीशन पर हैं, तो स्ट्रैटिफाइड सोसाइटी में आपके पास बहुत पावर आ जाती है ब्यूरोक्रेसी में। एंड लीगल अथॉरिटी, आपको लॉ ने कहा कि आपके पास अथॉरिटी होगी, आपके पास पावर होगी, ठीक है, जो कि जस्ट पावर है, ठीक है, जस्ट मतलब जस्टिस वाली जो वो वाली पावर है। तो वेबर की ये वाला जो, जो एक एनालिसिस है इसीलिए बहुत ही बेटर एनालिसिस है compare to Marx. And then आप दोनों को कॉन्ट्रास्ट, ठीक है, तो आप ना जैसे एक एक करके भी जो मार्क्स ने ये कहा तो सर इसको वेबर ने ऐसा कहा, मार्क्स ने ये कहा, वेबर ने ऐसा कहा, ऐसा करके भी प्रेजेंट कर सकते हैं अपना आंसर। दैट डिपेंड्स है कि आपके जो प्रेजेंटेशन कैसी है, ओके, ठीक है। अब इसको कॉन्ट्रास्ट करने के लिए भी कहा तो मार्क्स ने जो कहा कि क्लास प्राइमरीली इकोनॉमिकल होती है, वेबर ने कहा नहीं सर कि जो क्लास मतलब अगर आप समाज की Stratification की अगर बात करें तो तीन है ना हमारे जो स्टेटस क्लास एंड इकोनॉमिक है ना, इकोनॉमिक एंड पावर के बेसिस पे हो सकती है, तो सिर्फ और सिर्फ Stratification एक नहीं तीन चीज़ों के बेसिस पे हो सकती है।
एंड देन मार्क्स वहाँ पर आगे फर्दर बोलते हैं कि आप जो इनइक्वालिटी एटसेट्रा है इससे रेवोल्यूशन होगा। वेबर को बहुत डिस्टेंट पॉसिबिलिटी लगती है। वेबर लिखते भी हैं कि रेवोल्यूशन डिस्टेंट पॉसिबिलिटी है एंड शायद जो हमारा फ्यूचर है उसमें तो कोई नज़र नहीं आती वेबर को। वेबर बोलते हैं कि रादर मिडिल क्लास जो है इट विल कीप ग्रोइंग, ठीक है। वेबर कह रहे हैं कि कोई पोलराइजेशन नज़र नहीं आ रही है उनको। मार्क्स कह रहे हैं ना कि पोलराइज हो जाएंगे सब, ऊपर जो अमीर लोग ऊपर आ गए, गरीब लोग बिल्कुल नीचे चले गए, है ना, तो मिडिल क्लास भी ग्रेजुअली नीचे चली जाएगी, ट्रांजिशनल क्लास बोलते हैं मार्क्स, ठीक है। वेबर बोलते हैं ऐसा नहीं है सर, ये तो बढ़ेगी, एक्सपैंड होगी, इट विल एक्सपैंड। जो ट्रांजिशनल क्लास नहीं है, दिस इज द क्लास जो कि जिसमें सबसे ज़्यादा लोग रहेंगे, मिडिल क्लास, ठीक है। तो एंड देन अगर आप हर लंबर से चाहते हैं बोरो करना, वो भी <clears throat> एनालिसिस प्रेजेंट करते हैं। तो वो इसलिए वेबर, वेबर क्या बोलते हैं हमारे कि मार्क्स को क्रिटिसाइज करते हुए लिखते हैं कि वर्कर्स अपनी जो, जो डिससेटिस्फैक्शन है वो इतने ड्रामेटिक तरीके से प्रेजेंट नहीं करेंगे कि चलो चलते हैं कारखाना तोड़ दें और जो रेवोल्यूशन कर दें, ऐसा नहीं होगा। वो कह रहे हैं कि रादर इसीलिए वो कह रहे हैं कि जैसे जैसे जो डेमोक्रेटिक सोसाइटीज़ भी होंगी एंड वो डेमोक्रेटिक सोसाइटीज़ इस तरह के कदम उठाएंगी, लॉज बनाए जाएंगे, अगर ज़्यादा लोग आ जाएंगे यहाँ पर मिडिल क्लास में या बहुत लोग गरीब हो जाएंगे, तो इसलिए डेमोक्रेटिक सोसाइटीज़ में automatically there will be laws, there will be protect, protection measures जो कि वर्कर्स को बचाएंगे एक्सप्लॉइट होने से। एंड इसलिए वो बोलते हैं, वेबर जो लिखते हैं कि सोशलिज्म बहुत डिफरेंट नजर आएगा compare to what Marx has envisaged, ठीक है। तो इसलिए वो बोल रहे हैं कि जो, जो ओवरऑल इसलिए मार्क्स के जो, जो आइडिया है, सिंगुलर आइडिया इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म का, उसको रिजेक्ट करते हैं, पॉलिटिकल पावर एटसेट्रा को लेकर आते हैं, स्टेटस को लेकर आते हैं, तो वो इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। तो जो अगर आप एक दो ऐसे कुछ एक दो डाय, जो डायग्राम्स बना दें एंड ओवरऑल है ना, सिंपल डायग्राम्स बनाने, मुश्किल टाइम नहीं लगेगा इनको, तो अच्छा हमारा आंसर बन सकता है। तो इसीलिए बस आप अंत में एक दो लाइन ना कंक्लूजन के लिख देनी चाहिए कि सर दोनों में ठीक है, सिमिलैरिटीज़ भी हैं कि एंड दोनों में डिस, जो डिसिमिलैरिटीज़ भी हैं, एनालिसिस प्रेजेंट किया Stratification का एटसेट्रा। तो ये बोलते हैं कि इसीलिए अंत में यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि जो भी आपको अगर जो आपको Stratification की बात करनी है तो ओवरऑल अगर आप बोलें कि मार्क्स की थ्योरीज को अंडरमाइन नहीं किया जा सकता, लेकिन वेबर्स जो वेबर की जो वेबर्स थ्योरी है वो, वो थ्योरी बेटर थ्योरी नज़र आती है और हमें और जो मार्क्स के जो उसने फाउंडेशन जो ले किया थ्योरी का उसको वेबर कंक्लूजन की तरफ ले जाते नज़र आते हैं। एंड इवन की मॉडर्न डे हम सोसाइटी में भी देखते हैं कि जो वेबर की थ्योरी जैसे ब्यूरोक्रेटिक पावर एटसेट्रा वो बहुत हमें जो एक बेटर एनालिसिस की तरह हमें प्रेजेंट करता है एंड मेक्स जो सोशियोलॉजिस्ट की लाइफ अ लिटिल ईजियर, ठीक है। तो इसीलिए बस आप जो सिंपल एक आधी लाइन में कुछ कंक्लूड कर सकते हैं, इसलिए कि आप ना दोनों में ये मत बोलिए कि मार्क्स बेटर या वेबर बेटर, आप ये बोल सकते हैं कि मार्क्स ने फाउंडेशन लेकर ही वेबर ने जिस पे बिल्ड करते हुए इस थ्योरी को इंप्रूव या इम्प्रोवाइज कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप वही एक जो सिंपल सा मैं ऊपर चलता हूँ तो Stratification एक्सप्लेन किया आपने, आप अगर ये 150 वर्ड्स में डालना है तो ये यहाँ पर आप 2 से 3 लाइन्स यूज कर सकते हैं इसको एक्सप्लेन करते हुए, स्टैंडर्ड डेफिनेशन, देन Compare करते हुए 4-5 पॉइंट्स आप डालिए, ठीक है, जहां पे कंपैरिजन एंड कॉन्ट्रास्ट करेंगे आप, ठीक है। एंड देन वहाँ पर मोस्ट लाइकली आपके हंड्रेड वर्ड्स के आसपास हो जाएंगे यूज, एंड एक आधा दो डायग्राम लगा सकते हैं यहाँ पर। एंड देन कंक्लूजन में वो बहुत राइट क्लोज टू जो two to three lines and that's it. One fifty words में can be a good answer, ठीक है, इतना मुश्किल नहीं है। अगर वन फिफ्टी वर्ड्स के लिए कहा गया, ज़्यादा के लिए कहा गया, अपने पास कंटेंट तो होता ही है, मार्क्स को थोड़ा और एक्सप्लेन कर सकते हैं, मार्क्स के हम वेरियस वो बता सकते हैं कि कि वेबर है तो फिर भी बात एक उसकी करी ना कैपिटलिज्म की, मार्क्स तो हिस्टोरिकल लेकर आते हैं, ठीक है, तो इसलिए आप एक्स्ट्रा कंटेंट तो हमेशा डाल सकते हैं जैसे जैसे क्वेश्चन की डिमांड बढ़ती है। लेकिन जैसे कैसे इसको लिमिट किया जाए, कैसे बेस्ट उसको हमें प्रेजेंट कर सकते हैं, that we have to keep learning, ठीक है। तो ये एक थोड़ा आसान सवाल, एंड ऐसे आसान सवाल बहुत सारे दिखते हैं पेपर में, इनको मिस नहीं करना, मार्क्स लेने हैं इनमें, ठीक है दोस्तों। चलिए मिलेंगे अगले अपने वीडियो में बहुत ही जल्द। Bye bye, take care.